तो जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, हमने Paytm Money पे लॉगिन कर दिया है। आप नॉर्मल लॉगिन कर सकते हो, आपका जो भी लॉगिन आईडी और पासवर्ड होगा उसकी मदद से। उसके बाद आपको ये जो प्रोफाइल वाला सेक्शन दिखाई दे रहा है उसके ऊपर क्लिक कर देना है और उसमें इक्विटी सेक्शन के अंदर आपको एंटर कर देना है। अब इक्विटी सेक्शन में जैसे ही चाहोगे तो पहली बार अगर आप लॉगिन कर रहे हो तो आपको एक पिन कोड पीछ, पिन जो होगा, पिन कोड नहीं, पिन पूछा जाएगा, वो आपका जो भी फोर फोर अक्षर का होगा या छः अक्षर का होगा, जो भी आपने एंटर किया है वो आपको वहाँ पे पिन कोड डालना होगा। तो लॉगिन आप यहाँ पे हो जाओगे। तो ये डैशबोर्ड का सेक्शन आपको दिखाई देता है, लेकिन ये स्टॉक वाले सेक्शन में आपको पूरा डेटा नहीं दिखेगा। एफ एन ओ के सेक्शन में आपको सिलेक्ट करना है। जैसे ही आप एफ एन ओ सिलेक्ट करोगे तो आपको पूरा एफ एन ओ का जो डैशबोर्ड है वो दिखाई देगा। और यहाँ पे आपको ये जो F I S D I S activity है ये पूरी की पूरी यहाँ पे दिखाई देगी। अब ये ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर की डेटा आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ट्वेंटी थर्ड ऑफ सितंबर का डेटा दिखाई दे रहा है, क्योंकि ये जो पूरी दिन भर की प्रोसेस होती है, कितने बाय किए हैं, कितने सेल किए हैं, ये जो प्रोसेस है ये आपको पौने छः या छः बजे के बाद अपडेट हो जाती है। मैक्स टू मैक्स छः या छः बजे के बाद ये अपडेट हो जाती है एन ई सी की वेबसाइट के ऊपर। और उसके बाद आपके जो एप्लीकेशन है, ये प्लेटफॉर्म हो गए, यानी ज़ीरोधा हो गए, Paytm Money हो गया, इसके ऊपर ये एक्टिविटी जो होती है वह एक्टिवेट आपको अपडेट हो जाती है। तो यहाँ पे जो डेटा दिखाई दे रहा है वो तेईस सितंबर तक का है। इसको अंदर, इसके अंदर आप जाओगे तो ये पूरा डेटा आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल सकता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो, डेली हमने सेलेक्ट किया है, तो डे वाइज FIIs ने कितनी बाइंग की है या फिर कितनी सेलिंग की है, ये डेटा आप यहाँ पे देख सकते हो। ये देखिए, ये तेईस सितंबर का डेटा है, अट्ठाईस सौ निन्यानवे करोड़ की सेलिंग की है। बाईस सितंबर को पच्चीस सौ करोड़ की सेलिंग की है, इक्कीस सितंबर को चार सौ इकसठ करोड़ की सेलिंग की है, बीस सितंबर को ग्यारह सौ बारह सौ के करोड़ के करीब यहाँ पे बाइंग की है। अब ये पूरा डेटा आप देख सकते हो, डे वाइज आपको ये डेटा देखने के लिए मिलेगा और इससे आप ट्रेंड का पता कर सकते हो कि अगर FIIs बेच रहे हैं तो ट्रेंड किस साइड में रहेगा। जैसे कि आप आज देख रहे हो, आज की डेट है छब्बीस सितंबर और मार्केट निफ्टी आज तीन सौ पॉइंट गिरा है। तो तीन सौ पॉइंट क्यों गिरा है? क्योंकि लगातार तीन दिनों से FIIs जो है वो यहाँ पे बेच रहे हैं और बहुत तगड़ा तरीके से बेच रहे हैं। आज की जो फिगर आएगी वो भी सेलिंग में ही रहेगी, इसकी वजह से आपको आज तीन सौ परसेंट मार्केट, तीन सौ पॉइंट, तीन सौ पॉइंट जो है मार्केट नीचे दिखाई दे रहा है। अब FIIs तो बेच रहे हैं, तो बेच रहे हैं मतलब कोई ना कोई तो खरीद रहा होगा। अब कोई खरीद रहा है मतलब वो DIIs खरीद रहे होंगे। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं DIIs की जो फिगर है वो यहाँ पे ग्रीन में दिखाई दे रही है, लेकिन जितना FIIs तगड़ा बेच रहे हैं उतना तगड़ा ये नहीं खरीद पा रहे हैं, बहुत कम अमाउंट में खरीदी खरीदारी कर रहे हैं, इसीलिए तो मार्केट पूरी तरीके से रिकवर नहीं हो रहा है। हर रोज़ थोड़े थोड़े पॉइंट से मार्केट गिर रहा है। सैटर फ्राइडे के दिन तो मार्केट बहुत ज़्यादा पॉइंट से गिरा था, आज भी तीन सौ पॉइंट से मार्केट डाउन आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो FIIs की जो सेलिंग होती है उससे हमें ट्रेंड का पता चलता है। FIIs कौन होते हैं? फॉरेन इन्वेस्टर होते हैं, जो कि आउट ऑफ इंडिया वाले इन्वेस्टर होते हैं, जो हमारे इंडिया में इन्वेस्टमेंट करते हैं या फिर वहाँ से पैसे स्टॉक जो होते हैं वो आपकी अपनी जो इन्वेस्टमेंट निकाल लेते हैं। अब वो इन्वेस्टमेंट निकाल रहे हैं, इसका मतलब मार्केट डाउन ट्रेंड में जा रहा है, इसकी वजह से हम ऊपर की तरफ टिक नहीं पा रहे हैं। अठारह हज़ार के आसपास जाके फिर से हम लोग नीचे आ गए। तो ये डेली के बेसिस की जो analysis है आप यहाँ पे कर सकते हो। अगर आपको यहाँ पे ये तो कैश मार्केट का हो गया, कैश वाले स्टॉक जो है उसके ऊपर हमने बात कर ली। आपको अगर फ्यूचर्स का Data दे, देखना है तो यहाँ पे FIIs फ्यूचर्स का भी Data आपको मिल जाता है। लेकिन उससे पहले हमें अगर मंथली का Data देखना है या ईयरली का Data देखना है तो हम इस डेली के ऊपर क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही आप डेली के ऊपर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे डेली, मंथली और ईयरली ये तीन ऑप्शन मिल जाते हैं। तो ड्यूरेशन आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे मैंने मंथली सिलेक्ट कर दिया तो मंथ वाइज जो Data है आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। देखिए हमने यहाँ पे DIH select किया था तो सितंबर मंथ की अगर बात करें तो अठारह सौ अड़सठ करोड़ की सेलिंग की है DIIs ने। और यहाँ पे हम FIIs की activity देखें तो FIIs ने भी लगभग 2445 करोड़ का सेलिंग की है, वो भी यहाँ पे कैश मार्केट के अंदर। ये कैश मार्केट का Data हम देख रहे हैं। तो इससे हमें मंथली ट्रेंड का भी पता चल जाता है कि भाई सितंबर का जो ट्रेंड है वो थोड़ा सा निगेटिव दिखाई दे रहा है क्योंकि FIIs भी बेच रहे हैं और DIIs भी बेच रहे हैं। अगस्त महीने की अगर बात करें तो लगभग बाईस हज़ार पच्चीस करोड़ की इन्होंने बाइंग की थी FIIs ने अगस्त महीने में। और अगर अगस्त मंथ की हम DIIs का Data देखें तो वो भी यहाँ पे सात हज़ार करोड़ माइनस का था। तो नेट नेट अगर देखें तो अगस्त मंथ यहाँ पे पॉजिटिवली बंद हुआ था क्योंकि जितना खरीदा था FIIs ने उतना ज़्यादा DIIs ने बेचा नहीं था। लेकिन इस महीने की अगर बात करें तो DIIs भी बेच रहे हैं, FIIs भी बेच रहे हैं, तो नेट नेट हमारे पास जो नेट सेल होगा वो पूरा अच्छे तरीके से बड़ा अमाउंट निकल के आएगा जो सोल्ड अमाउंट होगा। तो, तो इससे आपको ट्रेंड पता चलेगा। अब जैसे कि आप देख रहे हो काफ़ी दिनों से मार्केट क्रैश हो गया था, मार्केट गिर गया था, लगभग पंद्रह हज़ार के आसपास मार्केट आ गया था। तो आप देख सकते हो जुलाई में, जून में, मई, अप्रैल, मार्च, फरवरी, जैन, दिसंबर, नवंबर 2021, अक्टूबर 2021, तो कंटिन्यू ये छोटी सी एक बाइंग फिगर आई थी सितंबर 2021 में। अगर हम एक साल के पीछे जाके देखें तो सितंबर 2021 में चार सौ तिरसठ करोड़ की FIIs ने बाइंग की थी। लेकिन उसके बाद कंटिन्यू एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस महीने तक लगातार FIIs ने सेलिंग की थी। तो हमें मार्केट का जो ट्रेंड था वो निगेटिव दिखाई दिया था। तो इससे हमें पता चलता है कि किस तरीके से आपको मार्केट के ट्रेंड को देखना है। FIIs DIIs activity देखी और जिस महीने में FIIs ने बेचा था उसी महीने में DIIs ने उसे बाय कर लिया था। तो थोड़ा बहुत मार्केट ऊपर जाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन बहुत तगड़ी सेलिंग थी FIIs की, इसकी वजह से टॉप हम फिर से वो बना नहीं पाए जो अठारह हज़ार के ऊपर का टॉप था, अठारह हज़ार तीन सौ, अठारह हज़ार छः सौ के आसपास का जो टॉप था वो बना नहीं पाए। तो अभी आप देखोगे तो दो महीने का ट्रेंड DIIs निगेटिव में दिखाई दे रहे हैं और FIIs हमें यहाँ पे एक महीना पॉजिटिव और एक महीना निगेटिव में दिखाई दे रहे हैं। अभी सितंबर मंथ खत्म नहीं हुआ है, जैसे ही खत्म होगा पूरा Data अपडेट हो जाएगा। ईयरली Data देखना है तो ईयरली भी आप देख सकते हो। अब आप देख सकते हो 2014 में FIIs की activity कैसी थी, एफ 2015 में। अगर 2020 की बात करें जहाँ पे कोविड का सिचुएशन था, तो कोविड के सिचुएशन में उस ईयर में भी 2020 के साल में भी पैंसठ हज़ार नौ सौ बासठ करोड़ की बाइंग की थी FIIs ने।
लेकिन उसके कंपैरिजन में अगर हम यहाँ पे देखें 2022 में, इस साल की अगर कंपैरिजन करें 2020 से, तो लगभग दो लाख सत्तर हज़ार तीन सौ तिरानवे करोड़ की सेलिंग की है। मतलब बहुत ज़बरदस्त बेचा है। अब तक का सबसे बड़ा अमाउंट है यहाँ पे जो FIIs ने बेचा है। तो बहुत तगड़ी सेलिंग FIIs ने की है। लेकिन उसके कंपैरिजन में DIIs अगर खरीदते हैं तो किस तरीके से, दो लाख तैंतीस हज़ार पाँच सौ पचहत्तर थोड़ा खरीदने की यहाँ पे इन्होंने चेष्टा की है और इसीलिए बैलेंस है, मार्केट इतना ज़्यादा गिरा नहीं है। वरना अगर FIIs 2 लाख करोड़ का माल बेचते हैं तो निफ्टी कितने तक आना चाहिए, ये तो अंदाज़ा आप लगा ही सकते हो। तो ये आप डेटा देख सकते हो। और अब आते हैं हम फ्यूचर के डेटा की ओर। फ्यूचर की अगर बात करें तो ईयरली डेटा आप यहाँ पे देख सकते हो। निफ्टी फ्यूचर 2022 का अगर कैलकुलेशन करें तो 26,000 करोड़ की सेलिंग है। 2021, 2020, 2019 और ये सारी आप कंपैरिजन यहाँ पे कर सकते हो। स्टॉक फ्यूचर और इंडेक्स फ्यूचर, यहाँ आपको सिर्फ FIIs का डेटा देखने के लिए मिलेगा, यहाँ पे DIIs का डेटा नहीं देखने के लिए मिलेगा आपको, आ, क्योंकि वो डेटा अगर आपको देखना है तो आप NSE की वेबसाइट के ऊपर देख सकते हो। स्टॉक फ्यूचर का भी डेटा आप यहाँ पे देख सकते हो। स्टॉक फ्यूचर में बाइंग हुई है इस साल, अगर हम कंपेयर करें तो पिछले साल और इस साल थोड़ी कम हुई है, लेकिन अभी साल ख़त्म नहीं हुआ है। तो 2022 में यहाँ पे बाइंग हुई है। अगर मंथली का डेटा हम यहाँ पे देखना चाहें स्टॉक फ्यूचर का, तो इस महीने में तगड़ी सेलिंग दिखाई दे रही है। बीच में तीन महीने के लिए अच्छी खासी बाइंग यहाँ पे FIIs की दिखाई देती, लेकिन अभी सेलिंग हमको दिखाई दे रही है। इंडेक्स फ्यूचर की बात करें तो उसमें भी आपको सेलिंग दिखाई दे रही है। जुलाई में अच्छी खासी बाइंग दिखाई दी थी, अगस्त और सितंबर में फ्यूचर में सेलिंग दिखाई दे रही है। डेली वाइज भी डेटा आप यहाँ पे देख सकते हैं। डेली की बात करें तो आपको यहाँ पूरा डेटा डेली वाइज दिखाई देगा। तो हर एक दिन कितनी यहाँ पे एक्टिविटी हुई है उससे आप मार्केट का जो ट्रेंड है वो पता कर सकते हैं। और इस एनालिसिस के बेसिस के ऊपर आपको किस तरीके से ट्रेड लेने हैं उसकी भी, उसका भी एक अंदाज़ा आप यहाँ पे लगा सकते हैं। तो ये डेटा आपको NSE की वेबसाइट पे के ऊपर भी मिलेगा। आप हिस्ट्री में जाओगे तो पूरा डेटा रिपोर्ट्स में आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी। लेकिन Paytm Money में काफ़ी आसानी से सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलती है, क्योंकि NSE की वेबसाइट पे जाने के बाद आपको वो डाउनलोड करना पड़ता है, फिर PDF पे देखना पड़ता है और फिर सारी चीज़ें वहाँ पे आपको एनालाइज करनी पड़ती है। उससे अच्छा है ये एप्लीकेशन में सारी चीज़ें अच्छे तरीके से दी है, इसीलिए कह रहा हूँ अगर आप अकाउंट ओपन नहीं किया है अभी तक तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, तो अकाउंट ओपन कर दीजिएगा। आज की वीडियो में इतना ही था। बेसिक इन्फॉर्मेशन देनी थी कि FIIs DIIs का डेटा किस तरीके से आपको देखना होता है, वो भी Paytm Money के आसान एप्लीकेशन के साथ। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ गया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो शेयर कीजिएगा ताकि लोगों को और भी पता चले कि कैसे, किस तरीके से ये FIIs DIIs का डेटा हमें देखना होता है। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।